नमस्कार दोस्तों, मैं सुप्रियो आपको स्वागत करता हूं Elementor Pro सीरीज के 29वीं video में। दोस्तों आज के video में हम जानेंगे एलिमेंटर के code highlight एलिमेंट के बारे में। तो चलिए देखते हैं code highlight एलिमेंट को हम डिजाइन में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं और उसको हम कैसे कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप हमारे एलिमेंटर फ्री सीरीज के और प्रो सीरीज के पिछले video नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप जरूर वो video देख लीजिए।
दोस्तों मैं आपको पहले कुछ एग्जाम्पल दिखाना चाहता हूं। आप देख सकते हैं ये मेरा एक ब्लॉग पोस्ट है जहां पर मैं कॉन्टैक्ट फॉर्म 7 को कैसे सीएसएस कोड की मदद से स्टाइलाइज किया जाता है उसके बारे में बताया हूं। तो इस ब्लॉग पोस्ट में मैं कुछ कोड्स यहां पर प्रोवाइड किया हूं और वो जो कोड है आप देख सकते हैं ये कोड बहुत ही सिंपल तरीके से यहाँ पर डाला गया है, कोई कलर नहीं है, सिर्फ बैकग्राउंड में एक ग्रे कलर है। और ये जो कोड मैं यहाँ पर ऐड किया हूँ ये एलिमेंटर का जो टेक्स्ट एडिटर एलिमेंट है उसकी मदद से ऐड किया हूँ। ये मेरा बहुत पुराना एक पोस्ट है, आप देख सकते हैं टेक्स्ट एडिटर में यहाँ पर पैराग्राफ जो ऑप्शन है उसके नीचे ड्रॉप डाउन में आपको प्री फॉर्मेटेड के एक ऑप्शन मिलता है। इस प्री फॉर्मेटेड ऑप्शन की मदद से आप अपने ब्लॉग पोस्ट में कोड ऐड कर सकते हैं। लेकिन इस ऑप्शन की मदद से अगर आप कोड ऐड करते हैं तो आप वो जो कोड है वो आप स्टाइलाइज नहीं कर पाते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पर आपको हब पोस्ट का एक एग्जांपल दिखाऊं, ये भी एक सीएसएस कोड स्निपेट है। आप देख सकते हैं इसके बैकग्राउंड में कलर है और ये जो कोड है ये बहुत ही अच्छा दिख रहा है यहाँ पर। वैसे ही अगर मैं और एक कोड आपको दिखाऊं, ये डब्ल्यू पी फॉर्म्स का है, यहाँ पर भी सीएसएस कोड का स्निपेट है ये, और आप देख सकते हैं यहाँ पर कोड को हाईलाइट किया गया है ब्लू कलर और यहाँ पर जो ग्रीन कलर है उसकी मदद से। वैसे ही अगर मैं आपको डब्ल्यू थ्री स्कूल का एक एग्जाम्पल दिखाऊं, ये एक जावा स्क्रिप्ट का स्निपेट है। आप देख सकते हैं यहाँ पर भी वो कलर की मदद से इसको हाईलाइट किया गया है। ये बहुत अट्रैक्टिव दिख रहा है। इसके कंपेयर में अगर मैं मेरा जो प्रीवियस पोस्ट है अगर मैं इसका कोड स्निपेट दिखाऊं आपको तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही डल दिख रहा है। लेकिन अभी अगर हम हमारे ब्लॉग पोस्ट में कोड स्निपेट को ऐड करना चाहेंगे और उसको कस्टमाइज करना चाहेंगे, उसको कलरफुल बनाना चाहेंगे तो वो पॉसिबल है, क्योंकि एलिमेंटर में अभी एक नया विजिट ऐड हो गया है जिसका नाम है Elementor Code Highlight. आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं कुछ एग्जाम्पल क्रिएट करके रखा हूँ। इस टाइप का कुछ रेडीमेड टेम्पलेट है और इसी टेम्पलेट की मदद से हम किसी भी कोड स्निपेट को, वो एच टी एम एल हो, सी एस एस हो या फिर जावा, और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं, मैं आपको आगे दिखाता हूँ। तो इस तरह के हम कोड को डेकोरेट कर सकते हैं और उसको हम हाईलाइट कर सकते हैं, उसको हम और भी कलरफुल बना सकते हैं। तो इस video में मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा Elementor कोड हाईलाइटर की मदद से आप कैसे अपने कोड स्निपेट को हाईलाइटेड बना सकते हैं, कलरफुल बना सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं एक ब्लैंक पेज में आ गया हूँ और यहाँ पर मैं पहले एक सिंगल कॉलम क्रिएट करता हूँ और इस कॉलम का जो विड्थ है इसको मैं करता हूँ 500 पिक्सल और इसका जो हाइट है मैं इसको करता हूँ फिट टू स्क्रीन। और अभी मैं यहाँ पर एलिमेंटर का जो code highlight है उसको मैं यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करूंगा।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक सैंपल कोड स्निपेट ऑलरेडी दिया गया है और आप देख सकते हैं लेफ्ट पैनल में यहाँ पर दो ही ऑप्शन है, एक है कंटेंट और एक है एडवांस्ड। मतलब यहाँ पर स्टाइल का जो टैब जनरली रहता है इस एलिमेंट में या फिर इस विजिट में, वो स्टाइल टैब नहीं है। मतलब हमारे पास इस एलिमेंट को स्टाइलाइज करने के लिए कुछ प्री डिफाइंड टेम्पलेट है, हमें वही यूज करना पड़ेगा। तो चलिए एक के बाद एक देखते हैं कि कंटेंट में क्या-क्या ऑप्शन है। तो आप देख सकते हैं जो कंटेंट में पहला जो ऑप्शन है वो है code highlight, जिसके अंदर यहाँ पर लैंग्वेज लिखा गया है। मतलब जो कोड आप यहाँ पर डिस्प्ले करना चाह रहे हैं वो उस कोड का लैंग्वेज क्या है। डिफॉल्ट यहाँ पर जावास्क्रिप्ट है। मैं आपको मेरा जो ब्लॉग पोस्ट है वहीं से ही ये जो कोड स्निपेट है इसको कॉपी करता हूँ। देखिए यहाँ पर हमको मैनुअली कॉपी करना पड़ रहा है, मतलब इसको सिलेक्ट करके कॉपी करना पड़ रहा है। लेकिन ये जो नया एलिमेंटर का code highlight Widget है, यहाँ पे वन क्लिक कोड को कॉपी करने का एक ऑप्शन है, मैं आपको आगे दिखाता हूँ। तो पहले मैं ये जो कोड है इसको मैं यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा और अभी मुझे ये जो कोड का लैंग्वेज है इसको चेंज करना है। इसके लिए मैं यहाँ पर ड्रॉप डाउन में क्लिक करूंगा। यहाँ पर बहुत सारे लैंग्वेज का ऑप्शन अवेलेबल है, आप यहाँ से इसको स्क्रॉल करके देख सकते हैं या फिर यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। तो ये जो कोड स्निपेट मैं एग्जांपल के लिए यूज कर रहा हूँ ये एक सीएसएस कोड स्निपेट है। तो सीएसएस तो यहाँ पर दिख रहा है, तो इसीलिए मैं इसको क्लिक करूंगा। तो ये जो कोड स्निपेट है ये सीएसएस फॉर्मेट में अभी स्टाइलाइज हो गया है। अभी इसके नीचे जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है लाइन नंबर्स, जो डिफॉल्ट ऑन है। और ये लाइन नंबर आप देख सकते हैं, ये जो कोड है इसकी लेफ्ट साइड में यहाँ पर हर एक लाइन के लिए अलग से नंबरिंग ऑटोमेटिक यहाँ पर ऐड हो गए हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि इसको ऑन रखना है तो रख सकते हैं, नहीं तो इसको आप ऑफ कर सकते हैं। तो ये जो नंबरिंग था वो यहाँ पर ऑफ हो जाएगा। और यहाँ पर कॉपी टू क्लिपबोर्ड का एक ऑप्शन है, जिसके बाद मैं कुछ देर पहले आपको से कर रहा था। देखिए यहाँ पर अगर मैं कर्सर को ले जाऊंगा इस बॉक्स के अंदर तो यहाँ पर एक कॉपी का ऑप्शन आ जाएगा। और अगर मैं यहाँ पर इसको कॉपी करूंगा तो ये जो कोड है देखिए यहाँ पर कॉपीड यहाँ पर दिखा रहा है, कॉपीड मतलब ये कोड स्निपेट है ये कॉपी हो गया है। और ये एक्चुअल में कॉपी हुआ या नहीं हुआ ये मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसके लिए मैं सिंपली ये जो नोट पैड है इसको ओपन कर लूंगा और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट करूंगा। ये देखिए, तो देखिए ये जो कोड है वो प्रैक्टिकल में कॉपी हो जा रहा है। तो यूजर्स के लिए ये बहुत ही एक अच्छा ऑप्शन है और अच्छा एक्सपीरियंस भी रहेगा। उनको मैनुअली ये जो कोड है इसको कॉपी करना नहीं पड़ेगा। और अभी इसके नीचे है हाईलाइट लाइंस, मतलब ये जो कोड स्निपेट आप दे रहे हैं, अगर चाह रहे हैं कि यूजर्स पर्टिकुलर किसी लाइन को फोकस करे, जैसे यहाँ पर one two three four five six seven eight nine, इस नाइन जो लाइन है इसमें मैं पर्टिकुलर बैकग्राउंड कलर को डिफाइन किया हूं। मैं चाहता हूं यूजर्स यहाँ पर फोकस करे, तो मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पर सिर्फ नाइन लिख दूंगा। तो देखिए ये यहाँ पर एक स्टाइल अपीयर हो जा रहा है जहाँ पर ये 9 जो रो है वो यहाँ पर हाईलाइट हो रहा है और लेफ्ट साइड में एक सर्कल के अंदर ये रो नंबर भी यहाँ पर दिखा रहा है। तो ये एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। और अगर आपको मल्टीपल लाइन को हाईलाइट करना है तो आपको सिर्फ वो कॉमा देकर एक के बाद एक लिखना है। मैं आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए मैं 2 4 6 ये जो लाइन है इसको मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ, मल्टीपल लाइन को हाईलाइट करना चाहता हूँ, तो मैं पहले 2 लिखूंगा, उसके बाद मैं यहाँ पर कॉमा दूंगा, 4 लिखूंगा, कॉमा दूंगा, फिर 6 लिखूंगा या फिर 8 लिखूंगा। जो भी आप लिख सकते हैं, जो भी लाइन आप यहाँ पर हाईलाइटेड करना चाहते हैं वो आप ऐसे कर सकते हैं। या फिर अगर आपको मान लीजिए कि ये जो 6 से 8 जो लाइन है, ये 3 लाइन को आपको हाईलाइट करना है, मतलब 6 7 8 आपको हाईलाइट करना है, तो आप इसका रेंज सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर 6 और यहाँ पर एक डैश साइन देंगे और फिर हम कर देंगे 9। तो आप देखिए यहाँ पर 6 टू 9 ये जो है कोड ये यहाँ पर हाईलाइटेड हो जाएगा। और ये जो हाईलाइटेड रोज है और ये अलग-अलग थीम में अलग-अलग दिखता है, मैं आपको बाद में दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं एग्जाम्पल के लिए वो 2 4 6 8 ये सिलेक्ट करके रखता हूँ ताकि अलग-अलग थीम में कैसे ये दिखता है मैं आपको दिखा पाऊँ। अब इसके नीचे है वर्ड रैप, मतलब ये जो लेंथ है लाइन का, अगर ये लाइन बहुत ज़्यादा लंबा होगा तो क्या होना चाहिए, उसको रैप करके नेक्स्ट लाइन में आना चाहिए, नेक्स्ट रो में आना चाहिए, या फिर ये जो आपका कोड है वो एक ही लाइन में रहे, इसका एक ऑप्शन है। तो इसके लिए मैं ये जो सेक्शन है इसको डुप्लीकेट कर लेता हूँ और एक दूसरे एग्जाम्पल में आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं क्योंकि ये जो कोड का लाइन है ये लंबा है और हमारा ये जो कॉलम का विड्थ है ये छोटा है, इसीलिए यहाँ पर ऑटोमेटिक एक स्क्रॉल बार यहाँ पर अपीयर हो गया। तो यूजर्स अगर चाहे तो इसको स्क्रॉल कर सकते हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पर ये जो वर्ड रैप का ऑप्शन है इसको अगर ऑन कर दूंगा तो आप देख सकते हैं वही लाइन जो अभी नीचे स्क्रॉल हो रहा था वही लाइन अभी ये नीचे नीचे आ गया, अभी स्क्रॉल बार यहाँ पर नहीं है। तो अभी हमारे पास जो ऑप्शन है वो है थीम का ऑप्शन, मतलब ये एक डिफॉल्ट थीम है जिसका नाम है सॉलिड। अगर मैं यहाँ पर डार्क करूंगा तो आप देखिए ये जो थीम है हमारा, ये जो स्निपेट का बॉक्स है वो अभी चेंज हो गया और इसके सराउंडिंग एक बॉर्डर अपीयर हो गया और इनर शैडो भी यहाँ पर है। तो ये एक, ये बॉक्स की तरह अच्छा दिख रहा है। और डार्क के बाद है ओकाइडिया, तो ओकाइडिया जो थीम है उसमें भी कोड बहुत ही अच्छे से हाईलाइटेड हो रहा है। और ओकाइडिया के बाद हमारे पास जो नेक्स्ट थीम का ऑप्शन है वो है सोलराइज्ड लाइट। तो ये थीम कुछ इस तरह की दिखते हैं। अगर मैं इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर दूंगा तो देखिए बहुत ही बढ़िया लगता है ये। मैं थोड़ा सा इसको डार्क कर देता हूँ, ये देखिए।
और इसके बाद है टूमॉरो थीम का ऑप्शन। तो टूमॉरो थीम वो डार्क शेड में है, तो कुछ इस तरह से दिखते हैं वो। और ट्विलाइट जो है वो भी एक डार्क थीम है और इसमें ये जो हाईलाइटेड लाइन है उसका डिज़ाइन भी मुझे बहुत ही अच्छा लगा। यहाँ पर एक डॉटेड लाइन दिया गया है, तो ये भी बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ पर। इसके नीचे है हाइट और फॉन्ट साइज का ऑप्शन। ये डिवाइस के हिसाब से आप इसको ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। हाइट का जो हैंडल है इसके मदद से आप ये जो बॉक्स का हाइट है इसको आप एडजस्ट कर पाएंगे। अगर हाइट कम रहेगा और कोड का लेंथ अगर ज़्यादा रहेगा तो ऑटोमेटिकली राइट साइड में यहाँ पर एक स्क्रॉल बार अपीयर हो जाएगा। तो ये फॉन्ट को स्टाइलिश करने के लिए आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है और वो है फॉन्ट साइज। मैं इसको डिफॉल्ट रखता हूँ। और इसके एडवांस सेक्शन में दोस्तों वो सारे ऑप्शन मौजूद है जो एलिमेंटर के हर एक एलिमेंट में रहता है। और इसके ऊपर मैं इन डेप्थ एक पूरा सीरीज बना के रखा हूं। अगर आपको एलिमेंटर के एडवांस सेक्शन के अंदर ये जो margin, padding, Z index, C S S I D, C S S classes, motion effect, background, border, mask, ये सारे ऑप्शन अगर आपको डिटेल में जानना है तो आप जरूर वो सीरीज देख लीजिए। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
तो इस video में दोस्तों इतना ही। अगर आपने अभी तक Elementor Pro नहीं खरीदे हैं और खरीदने के लिए सोच रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वो मेरा एफिलिएट लिंक होगा। अगर आप उस लिंक से खरीदते हैं तो आपको एक भी पैसा ज्यादा नहीं लगेगा और जो भी एग्जिस्टिंग ऑफर्स है वो भी आपको मिल जाएगा, लेकिन उससे इस चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट हो जाएगा। So thank you for that. अगर आपको ये video अच्छा लगे दोस्तों तो इसको लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन भी दबाइए ताकि एलिमेंटर के ऊपर आने वाले video का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर आपके मन में इस video को लेकर कोई भी सवाल है तो कमेंट्स में जाके मुझसे पूछिए, मैं उसका जरूर उत्तर दूंगा। धन्यवाद दोस्तों।